Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट के क्वेश्चन पेपर में हुई गड़बड़ी के कारण काफी सारे स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स री नीट की डिमांड कर रहे हैं। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि ये मैटर क्या है, अभी तक कहाँ तक ये मैटर पहुँचा हुआ है, कोर्ट में कौन-कौन से कोर्ट में ये मैटर पहुँचा है अभी, और री नीट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इनसे कौन से स्टूडेंट को नुकसान है और कौन से स्टूडेंट को फायदा है, इसमें हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले एनटीए ने तो अपनी तरफ से नोटिस देकर के ये कह दिया है कि नीट बिल्कुल नीट एंड क्लीन कंडक्ट हुआ है, कहीं किसी भी सेंटर पर कोई दिक्कत नहीं हुई है। हालाँकि उन्होंने सवाई माधोपुर के सेंटर का जिक्र जरूर किया है, उसमें कहा है कि उस सेंटर पर पहले गड़बड़ हुई थी, लेकिन फिर सही तरीके से एग्जाम कंडक्ट करवा लिया गया उस सेंटर के स्टूडेंट को। तो एनटीए का अभी तक कहना यही है कि नीट बिल्कुल सही तरीके से कंडक्ट करवाई गई है और सही तरीके से कंडक्ट हो चुकी है। लेकिन काफी सारे न्यूज चैनल्स अभी आ, काफी सारी स्टेट्स की पुलिस है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है इसमें नीट paper leak के regarding. तो इसमें गुजरात और बिहार में भी कुछ स्टूडेंट्स और कुछ माफिया हैं वो अरेस्ट हुए हैं। गुजरात में भी एक सेंटर का जो ओनर है वो अरेस्ट हुआ है, दो अदर भी इसमें अरेस्ट हुए हैं। बिहार में थर्टीन स्टूडेंट्स भी अभी तक अरेस्ट हो चुके हैं। तो अभी तक ये जो मामला है बिहार, झारखंड इस साइड में ज्यादा अभी इन्वेस्टिगेशन में आ रहा है, पुलिस वहाँ लगातार जाँच कर रही है। इसमें ये पटना हाई कोर्ट में केस भी फाइल हो चुका है और कोर्ट ने पुलिस को ये डायरी नंबर देने के लिए कहा है। इसमें जो अभी तक गड़बड़ी हुई है उसमें मेन बात तो ये है कि एक तो क्वेश्चन paper leak का मामला आ रहा है, क्योंकि इसमें कहा जा रहा है कि कुछ स्टूडेंट को ये पहले एग्जाम से पहले क्वेश्चन पेपर दिया गया था, ऐसा न्यूज़ में कहा जा रहा है। हालाँकि एनटीए इसको मना कर रहा है कि ये क्वेश्चन पेपर नीट के एग्जाम से पहले कहीं लीक नहीं हुआ था, लेकिन न्यूज़ में ये दिखाया जा रहा है कि ये पहले लीक हुआ है। दूसरा ये है कि सेंटर पर जो इन्विजिलेटर हैं उनके द्वारा गड़बड़ियाँ हुई हैं। उनके द्वारा गड़बड़ियाँ ये हुई हैं कि जो हिंदी का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर था हिंदी का दे दिया गया, हिंदी का था इंग्लिश का दे दिया गया था, इस प्रकार से अल्टरनेटिव चेंज हुआ है क्वेश्चन पेपर। ये तो हर साल होती है, पिछले साल भी ये गड़बड़ियाँ हुई थी, लेकिन पिछले साल से ऐसा कोई सबक नहीं लिया गया। इसके अलावा किसी किसी सेंटर पर यह भी देखने के को मिला है कि जो एग्जाम का टाइमिंग है वो कम दिया गया है स्टूडेंट को, यानी कि पेपर लेट बांटा गया है और पहले ही कलेक्ट कर लिया गया है। यानी कि अगर पेपर 10 मिनट बाद डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, किसी कारणवश तो उसको 10 मिनट बाद कलेक्ट करना चाहिए। स्टूडेंट को थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट का टाइम तो देना ही चाहिए। तो ये भी गड़बड़ी हुई है। तीसरी बात, सोलो गेम से पेपर सोल्व कराने के मामले भी सामने आए हैं जो पिछले साल तक भी आते रहे हैं। ये दो मामले पिछले साल भी आए थे, इससे पिछले साल भी आए थे, सोलर गैंग वाला और जो क्वेश्चन पेपर है में इन्विजिलेटर की जो कमियाँ होती हैं, समय पर पेपर नहीं बांटना, इंग्लिश वाले को हिंदी का पेपर दे देना, इस प्रकार की गड़बड़ियाँ ये पहले भी होती हैं, पहले भी प्रीवियस ईयर में भी हुई हैं। तो इस बार ये paper leak का मामला और सामने आ रहा है। हालाँकि पुलिस इसका इन्वेस्टिगेशन कर रही है। अभी बिहार पुलिस की जो ईओयू यूनिट है, जो इकोनॉमिक ऑफिसेंस यूनिट है, वो इस मामले को टेक ओवर कर चुकी है, वो और वो इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन कर रही है। अभी ये जो मामला है वो कोर्ट में अभी पटना हाई कोर्ट के अंडर है। अभी देखते हैं कहाँ तक कौन-कौन से स्टेट में इसके लिंक मिलते हैं, ये तो आगे जाँच में ही सामने आएगा। तो ये तो थी नीट में कहाँ-कहाँ गड़बड़ियाँ हुई हैं। ये गड़बड़ी तो हुई है जरूर कि स्टूडेंट को सेंटर पर प्रॉब्लम तो जरूर आई है। किसी को ये कहा गया है कि आपका जो आधार कार्ड है उसकी फोटो मैच नहीं हो रही है, उसकी वजह से उसको एग्जाम डिले किया गया है। किसी का ऐसा हुआ है कि पेपर ही लेट दिया गया है, ट्वेंटी मिनट्स लेट दिया गया है, थर्टी मिनट्स लेट दिया गया है, उनको समय नहीं दिया गया है। तो इस प्रकार से इस प्रकार की गड़बड़ियाँ सामने सेंटर पर ये जरूर हुई हैं। इसमें अभी क्या री नीट पॉसिबल है या नहीं है? तो देखो बच्चों, दो तरह के स्टूडेंट हैं इसमें। अभी स्टूडेंट का आपस में ही दो मत हैं और वो होते भी हैं। जिन स्टूडेंट्स का पेपर अच्छा हुआ है उनका वो सोच रहे हैं कि मेरा इस बार सिलेक्शन हो जाएगा। अगर उनको री नीट के बारे में पता लगता है कि री नीट होगा तो उनका मनोबल टूट जाएगा, क्योंकि एक साल हर स्टूडेंट ने, चौबीस लाख स्टूडेंट ने तैयारी की है, एक साल पूरी साल मेहनत की है, अच्छे नंबर लेके आए हैं जिसमें जो सिलेक्शन की रेंज में स्टूडेंट हैं, तो उनके लिए जब री नीट का दोबारा नाम लिया जाता है तो उनको ऑटोमेटिक टेंशन हो ही जाती है। स्टूडेंट को टेंशन होती है, पेरेंट्स को ज्यादा टेंशन होती है। तो जिन स्टूडेंट के अच्छे मार्क्स हैं, सिलेक्शन की रेंज में हैं, उनके लिए री नीट बड़ा ही मुश्किल काम है, क्योंकि री नीट होगा तो उनका मनोबल टूट जाएगा। लेकिन हम दूसरा पक्ष देखें, वो भी स्टूडेंट स्टूडेंट हैं जिन्होंने तैयारी उन्होंने भी उतनी की थी एक साल तक, लेकिन उनका पेपर अच्छा नहीं हो पाया। कारण ये भी हो सकता है कि कुछ हिंदी का इंग्लिश की जगह पेपर देना, इंग्लिश का हिंदी की जगह पेपर देना, वो कारण भी हो सकता है स्टूडेंट का, स्टूडेंट को टाइम कम देना, समय से पेपर नहीं देना, तो ये कारण भी हो सकता है। तो उन स्टूडेंट्स के लिए रीनीट होगा तो फायदा हो सकता है। ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके मार्क्स कम आ रहे हैं, हो सकता है री नीट में उनके अच्छे मार्क्स आ जाएँ, जिनके अच्छे मार्क्स हैं तो हो सकता है री नीट में उनके मार्क्स कम आए। तो इस बात को मैं अलग से कुछ नहीं बता रहा, आप सब जानते हैं इसमें कि ऐसे स्टूडेंट हैं, फिफ्टी थाउज़ेंड तक तो ऐसे स्टूडेंट हैं जो ये चाह रहे हैं कि री नीट नहीं हो। री नीट होगा तो हमारा सब कुछ लुट जाएगा, जो हमने स्कोर खड़ा किया है वो स्कोर हो सकता है आगे पेपर कैसा मिलेगा, हमारा पेपर ऐसा होगा या नहीं होगा। लेकिन जो दूसरा पक्ष है स्टूडेंट का, जिनका पेपर अच्छा नहीं हुआ है, जिनको प्रॉब्लम आई है, उनके लिए री नीट वरदान होगा। हो सकता है उनका पेपर और भी अच्छा हो जाए, काफी मार्क्स आ जाए उनको, रैंक अच्छे आ जाए। तो ये दो तरह के स्टूडेंट अभी हैं और दोनों तरह के स्टूडेंट को ही प्रॉब्लम होगी री नीट होने से। अभी वो स्टूडेंट, जो स्टूडेंट जिनके मार्क्स कम हैं और वो चाह रहे हैं, कम से कम 24 लाख में तो 23 लाख स्टूडेंट तो चाह ही रहे हैं कि री नीट दोबारा हो, लेकिन उनको भी नुकसान है री नीट दोबारा होने से। नुकसान सभी को है। नुकसान सभी को इसलिए है कि, कि क्या कोई गारंटी लेता है कि ये री नीट होगा वो बिल्कुल अच्छी तरीके से कंडक्ट होगा? ये है किसी के पास गारंटी? अगर ये पिछले 5 मई को जो नीट हुआ है उसी तरह से री नीट हुआ, उसी तरीके से अगर इनविजिलेटर से गलतियाँ हुई, आ, किसी दूसरे सेंटर पर पेपर दूसरा बांटा गया, टाइम कम दिया गया, या सॉल्वर गैंग से जो सॉल्व करने वाले हैं वो स्टूडेंट बैठाए गए और paper leak हुआ, पहले ही दिन क्वेश्चन पेपर दे दिया गया, तो ऐसा तो फिर भी हो सकता है। तो फिर उन स्टूडेंट को फायदा क्या होगा? इससे तो किसी को भी फायदा नहीं होने वाला है। फिर से वही कंडीशन आ जाएगी। कंडीशन ये आ जाएगी कि जिन्होंने पहले ये हरकत की है, जो पहले हुआ है, वो तो री नीट में भी हो सकता है। तो री नीट तब होना चाहिए कि कोई गारंटी ले कि नहीं, ये जो री नीट होगा वो बिल्कुल सही तरीके से कंडक्ट होगा। अगर ऐसी गारंटी है तो री नीट होने से सभी स्टूडेंट को फायदा है। उन स्टूडेंट को फायदा भी है जिनके अच्छे मार्क्स आए हैं। अच्छे मार्क्स आए हैं तो री नीट में भी अच्छे मार्क्स आएँगे और वो स्टूडेंट इसमें हट जाएँगे जो सोलर गैंग वाले हैं या फिर क्वेश्चन paper leak वाले हैं, वो ऐसा नहीं होगा तो उन स्टूडेंट को फायदा होगा। यानी कि अगर क्वेश्चन पेपर सही तरीके से कंडक्ट करवाया जाता है तो री नीट सभी के लिए फायदेमंद होगा। हालाँकि उन स्टूडेंट को एक महीना और तकलीफ होगी, परेशानी होगी, उनको उनको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, लेकिन हो सकता है उनके लिए और अच्छा हो जाए, उनकी रैंक अच्छी आ जाए। इस कारण से, paper leak के कारण से, भाई paper leak हुआ था उस कारण उनकी हो सकता है रैंक पहले वाले में अच्छी ना आए, इसमें री नीट में अच्छी आ जाए, तो तब तो फायदा हो सकता है दोनों पक्ष के लिए। स्टूडेंट के दोनों पक्ष के लिए तभी फायदा हो सकता है जब री नीट बिल्कुल सही तरीके से ईमानदारी से कंडक्ट हो, तब तो ये फायदा है। हालाँकि इसके बारे में अभी हम डिसीजन करने वाले नहीं हैं कि री नीट होगा या नहीं होगा, ये अभी किसी को मालूम नहीं है। ये कोर्ट के ऊपर है। कोर्ट को ऐसा लगेगा कि काफी ज्यादा मात्रा में ये paper leak हुआ है, ये पेपर पहले ही काफी स्टूडेंट को मिल चुका है एग्जाम से पहले, अगर कोर्ट को ऐसा लगेगा तो डिसीजन दे सकता है री नीट का। अगर कोर्ट को ऐसा लगा कि नहीं, ये ज्यादा मात्रा में पेपर नहीं पहले डिस्ट्रीब्यूट हुआ है एग्जाम से पहले और जिनको मिला है उनको पनिश कर दिया गया है सभी स्टूडेंट के साथ में, जिन स्टूडेंट को टाइम्स कम दिया गया है उनका हो सकता है दोबारा एग्जाम उस सेंटर की करवा दी जाए। तो इस प्रकार से ये सारा का सारा जो मामला है ये अभी कोर्ट के ऊपर है। कोर्ट क्या डिसीजन देता है हम इसमें कुछ भी नहीं कह सकते और हम सभी का कहना भी इसमें गलत होगा कि री नीट होगा या नहीं होगा। हम मैं आपको मान लो ये बता दूं कि री, री नीट नहीं होगा बिल्कुल भी, लेकिन अगर कोर्ट को ऐसा लगा कि ये पेपर तो बहुत ज्यादा लीक हो गया है तो कोर्ट तो फिर डिसीजन देगा कि री नीट करवाई जाए। तो ये सारा का सारा मामला कोर्ट के ऊपर रहेगा। जो कोर्ट डिसीजन देता है, जो कोर्ट डिसीजन देगा वही मान्य होगा। और जब कोर्ट री नीट का डिसीजन देता है तो उन स्टूडेंट्स को तो दुख तो होगा, लेकिन उनको सेक्रीफाई करना पड़ेगा और उनको अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी। हो सकता है उनकी अच्छी रैंक आ जाए। और अगर री नीट नहीं होता है तो उन स्टूडेंट्स को तो फायदा होगा जिनके अच्छे मार्क्स आ गए, लेकिन उन स्टूडेंट को जरूर निराशा होगी जिनके मार्क्स कम आए हैं। तो ये अभी जो री नीट का डिसीजन है ये कोर्ट के ऊपर है। आप टेंशन ना लें इसमें, आप थोड़ा धैर्य रखें। देखो, स्टूडेंट और पेरेंट्स को धैर्य रखना है, वो एक जिंदगी का सबक है। यानी कि आप अगर अभी धैर्य रखेंगे, लाइफ में आपके ऐसे काफी मोड़ आएंगे। हमने तो ये मोड़ देखे हैं, मेरी अभी 51 एज हो गई है, तो ऐसे मोड़ तो मैंने बहुत देखे हैं। ऐसे ऐसे मोड्स पर घबराना अच्छा नहीं है। अगर आप अभी घबराने लग गए तो आगे आपकी लाइफ बहुत ज्यादा है, ऐसे बहुत सारे मोड़ आएंगे जिंदगी में। जिंदगी एक लड़ाई है, इसको आपको लड़ना है, इसको लड़ना है और जो आपके किस्मत में लिखा है उसको आपको एक्सेप्ट करना है कि हाँ ये सही है। लेकिन रास्ते को मोड़ना आप मोड़ सकते हैं, किस रास्ते पर मेरे को चलना है उस रास्ते पर जा सकते हैं। रास्ता ऑलरेडी पहले से जा रहा है, मतलब कि कोई भी आदमी अगर चलता है तो दो रास्ते उसको मिलते हैं, तो मैं किस रास्ते पर चलूं ये आपका काम है। ये आप उस रास्ते पर मुड़ सकते हैं और आप उस पर सफल हो सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको इन छोटी-छोटी बातों से डरना नहीं है, परेशान नहीं होना है। री नीट होगा नहीं होगा, इनसे आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाओ। होगा तो दे लेंगे और नहीं होगा तो अगली साल दे लेंगे। तो इससे आप बिल्कुल टेंशन मत लो, क्योंकि अभी स्टूडेंट और बहुत सारे पेरेंट्स हैं वो इस टेंशन में है कि क्या री नीट होगा नहीं होगा, होगा तो भी टेंशन में, नहीं होगा तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। होगा तो दे लेंगे, वही Exam है जो हम तैयारी करते आए हैं, नहीं होगा तो अगली साल तैयारी कर लेंगे। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक थोड़ा सा ये सजेशन है। हालांकि इसमें काफी सारे लोग मेरे से बड़े भी हैं जिनको मैं सजेशन क्या दूं वो मेरे को सजेशन दे सकते हैं। काफी सारे स्टूडेंट भी ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा मेरे से नॉलेज रखते हैं। तो फिर भी मैं आपसे बड़ा होने के नाते यही कहता हूं कि आपको जिंदगी में इन परेशानियों से घबराना नहीं है। रीनीट होगा दे लेंगे, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, अगली साल तैयारी कर लेंगे। मेरा कहने का मतलब यही है कि आप टेंशन फ्री होके अपनी लाइफ जियो। मैं भी टेंशन फ्री होके लाइफ जीता हूं, आप भी टेंशन फ्री होके अपनी लाइफ जियो। मिलेंगे नए वीडियो में, नई जानकारी फिर से आपको देंगे। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक।